एक गरीब रहडी वाले को आदेश है कि वो अपना समान अपने नाम की तक्ति लगा कर ही बेच सकता है ऐसा इसलिए किया जा रहा है जिससे कावडिया किसी मुसल्मान फल वाले से फल खरीद के न खाले या किसी मुसल्मान के ढाबे या होटल पर खाना न खाले जब बैठे बिठाई कुछ नहों करने को तो नफरत का च्छोंका लगाना बीजेपी की आदत बन चुकी है लेकिन कुछ सवाल जरूर कौंधते हैं भगवान न करें जरूरत पढ़ जाए और सामने एक ही डॉक्टर हो और वो मुसल्मान हो तो क्या पिलाज नहीं कराईएगा जरूरत पढ़ जाए और खून से ही जिंदगी बच सकती हो और सामने वाला एक मात्रवक्ती मुसल्मान हो तो क्या उसका कून नहीं लीजेगा अगर इन रेडियों पर बबलू, मुन्ना, गुड्डू लिखा रहेगा तो क्या कीजिएगा उनसे समान खरी दिएगा या नहीं खरी दिएगा असलियत ये है और ये कितनी बड़ी विडंबना है कि ये उन कावडियों के साथ किया जा रहा है जो भगवान शिव पर अर्पित होने वाले जल को चढ़ाने और लेने जा रहा है ये जो धर्म के नए-नए स्वयम्भू ठेकेदार बने है ये ढोंगी ये तो ना हमारे धर्म को समझते हैं ना भगवान शिव की विराटता को क्योंकि मेरे महादेव मेरे भगवान शिव किसी भी गरीब की पेट पर लात पढ़ने से बिलकुल प्रसंद नहीं होगी असलियत ये है कि ये वो डर्पोक सरकारे और प्रशासन एसी कारवाई करते हैं जो अपनी विफलताओं को इनके पीछे छुपाना चाहते हैं मुसल्मान के economic boycott की असलियत को समझे उनके बहिशकार की असलियत को समझे और साजश को समझे क्योंकि ये वो ही जाहिल है जो अयोध्या हारने के बाद सबसे पहले हिंदूों के बहिशकार की बात करने लगते हैं अरे कितनी नफरत पहलाईएगा कभी तो जोडने की बात करिए इस देश ने इतना बड़ा संदेश दिया अभी तक कुछ समझ में नहीं आया चलिया आएगा समझ में क्योंकि मेरा देश महबबत का देश है मेरा देश जोडने वाला देश है नफरत का बाजार मत लगाईए क्योंकि सेव अबदुल बेचे या अनिल बेचे उससे फर्क नहीं पड़ता है सेव मीठा होना चाहिए और कितना भी नफरत का बाजार लगाई है जीत तो महबत की ही होगी हर हर महादेव